नमस्कार बिभित घट्ना क्रम को चर्चा परिचर्चा जानकारी रविश्टेशन सहीत को कारीक्रम कापिटल फ्रॉंट लाइन बात अपाले आज अपनी स्वागत छो यो कारीक्रम कापिटल टेलिवीजन कापिटल एफेम रेडियो सारंगे पोखरा रा मोरंग लगायत अपनी बिभित प्रसंग शन को सहाबा कितामा बनेको समाज बाती मोरण सा भीतर बिभात पनी सुरू भ्हाइक शा अर्थमन्तर ढक्टर प्रकास्तरीन महат्र MCC का कम्प्याक्ट संचा लन संबन्धि उपादक्ष अक्यमुरेन अलफोड बुदाबार अर्थमन्तर आले मा प्रमुग सरकार वाला को उपस्तितिमा MCC नेपाल कम्प्याक्ट कारोनेन चरण मा प्रवेश इन्ट्री इन्टु फोर्स EIF सम्मन्दी पत्र आदान प्रदान गरी ए संगई पाच बर्ष को समय थोकियेको MCC को परियोजना कारोनेन मा गहे को छा सम्जहुता भाईको चा बर्ष पची परियोजना कारोनेन को चरण मा प्रवेश करेको हो नेपाल रो अमेरिका बीच दुहजार चावत्तर बदाव उननतिसकते MCC परियोजना अगी बडावने सम्जहुता भाईको थियो नेपाल सरकार रो अमेरिकी सहयोग नियोग MCC संग भाईको सम्जहुता को धारा सात अनुसार आवशक पूर्व सर्तहरू पुरा भाईको कुरा मा MCC संतुष्ट भाईको अबस्था रो सम्जहुता लागु गर्ना उसले नेपाल सरकार लाई प्रेसित गरिको पत्र का मिति देखी यो लागु हुने ब्यवस्था छा सम्जहुता को धारा साथ दस्मर अप्चार मा सम्जहुता लागु भाईको मिति देखी पांथ बर्षको अबदी सम्म बहाल रहने उडलेग छा 30 अगस्ट 2030 मा सम्जहुता लागु भाईको यो परियोजना मिलेनियम चालेंज कर्पुरेशन MCC कारुणनन को विशेलाई लियेर 47 डलहरू सहित को सहवा अगिता मा बनेको सम्जबादी मोर्चा भित्र बिवाद सुरू भाईको छा MCC कारुणनन को घोषणा होनी भाईपसी प्रधानमंत्री पुष्पकमंदाहाल प्रचंडले बुदबार बिहानई बालु आतार मा बोलाएको सम्जबादी मोर्चा को बईठक माई बिवाद भाईको थियो बईठक मा नेत्रपिक्रम चंद बिपलब नेत्रितो को नेकपा का नेताहरूले बईठक मा प्रधानमंत्री प्रचंडले बईठक मा बुदबार धन्गडी मा आयो जना होनी भनियेको मोर्चा को संदेश सबापनी इस्थगित भाईको थियो बिपलब ले बारबुदी ब्याक्ख्यात्म टिपड़ी बारी अमेरिका को लिखत धारणा ना आये सम्म कारूनेन न गर्न आगरह गरेका छन तरब प्रचंडले MCC कारूनेन को तहमानी प्रविस्गरी सक्किकाले अहिले लाई क्याही गर्ना न सक्ने जवाफ दियेका थि समाजबादी मोर्चामा रहेको बिपलब नेकपा अहिले MCC की कारण असंतुष्ट छा बिपलब नेकपा पहिले देखिने MCC बिरुद्ध उभिये के थियो अब कुन धंगबाट अगी बढने उसले आपनो कार योजना बनाई रहेको बुजीन छा सरकारली MCC कारण अनमा लियाय पची बिपलब नेत्रितुको नेकपा मोर्चामा असंतुष्ट छा बुदबार पाटिक महासची बिपलब ली प्रधानमंत्री प्रचंदलाई भेटेर सहकार्य तोड़ने चेतावनी समय देशके काशन बुदबार सिंगदरबार मा अर्थमंत्री डाक्टर प्रकासरन महत रए MCC उपाधक्षय क्यामरे नलफोड बीच MCC कारण अनमा प्रविस्कारेको पत्र आधान प्रधान भहिर हदा बीप्लब नत्रीत को नेकपास सहितले कारफणों मां MCC कारण अनको बिरोध मां प्रदर्शन गरी रहे का थी अरको प्रशंगा गतसाम तीन गते ब्रेक्सुमार आखेर लेएको 60 किलो साथ सै सोर ग्राम सुन त्रिभुबन अंतरास्ट्रिय बिमाने स्थलबात राजस्य अनुषंधान विभागले बरामत गरे पसे अनुषंधान का क्रम्मा नया नया तत्क्या अरूपनी आई रहेका शन। अनुषंधान का क्रम्मा बिदिसी तसकर अरुडे खुलाम खुला फर्जी कागच फर्जी काज्यात्र नाता खड़ा गरेर नेपाली नागरिक्ता लिएको खुला साभायको शा। सुन तसकरी प्रक्रणमा पक्राव परेका तिब्वती बोलका बेल्जियम को पास्पोर्ट धारी दावा चिरिंगले काब्रे प्लांचोक जिल्ला प्रशासन कारड़े बात निमा तामांका नाम्मा नागरिक्ता लियेको पुष्टि भायको छा ग्रियमंत्वाले का अनुसार उनले काब्रे प्लांचोक को नमवुद्ध नागरपाली का अई घारका पेमा तामांको छोरो बनेरा नागरिक्ता लियेको ग्रियमंत्वाले बनायको छानमिन तोलिले पुष्टि गरेको हो समिती बाग ग्रियमंट्वाले को कानुनी साखा अधिकरेत प्रमोद बीक, काब्रेप्लांचोक का प्रहरी नायब उपरिक्चक ढोंडिराज नह उपाने, अध्यागमन विभाक का अधिकरेत खेमराज सापकोटा रजिल्ला प्रुषासन कारले काब्रे का प्रुषास क्या अ गरेको अनुसंधान मा उनले नेपाल बात नागरिकता लियेको पुष्टि भाय को हो। हेरनेगरी शिफारिस गरियेको पनी समीते ले जना आयको छा। हेरनेगरी शिफारिस गरेको अनुसंधान मा उनले नेपाल बात नागरिकता लियेको पुष्टि भाय को हो। हेरनेगरी शिफारिस गरेको पुष्टि भाय को हो। तर यहाँ बने सिलिंडर कई उल्टो 235 रूपिया ले बढ़ाईएको छा। नेपाल मा LP-गयास प्रती सिलिंडर 235 रूपियां बढ़ा भारत सरकार ले भने। खाना पकावने गयास LP-जी सिलिंडर को मुल्य प्रती सिलिंडर 22 भारत्य रूपियां भटा आयको छा। भारत बाट आट गयास आयाद गरी नेपाल मा बितरन होंचा। तर नेपाल मा भने बड़े को छा। बुदबार भारत को मंत्री परिश्यत को बैठकले रक्ष्या बंदन परभलाई मध्यनजर गर्दाई सो नेणाई गरेको बिहिबार आयोजित पत्रकार सम्मिरन मा सुचनात था प्रसारन मंत्रे अनुराग ठाकुरले बताये का थी अब दिल्ली मा 14.2 किरोको एवटा खाना पकावन ग्यास सिलिंडर 930 भारत्य रुपियां करीब 11 अमेरिकी डलर मा उपलाबद होने छा यो निणाईले खारीडो खाना पकावने ग्यास का 33 करोड भंदा बड़ी उपभगता लाई फाइडा होने बताये कोशा तर नेपाल मा भने उल्टो भाय कोशा भारत बाटे ग्यास आयात गरी बितरण होनी भाय पनी नेपाल मा बिहीबार बाट खाना पकाउने ग्यास को मुल्य प्रती सिलिंडर 235 रुपिया ले बड़ा ये कोछा यो भारी ब्रिद्धी हो नेपाल आल निगमले बिहीबार राती देखे लागु होनी गरी उक्त मुल्य प्रिद्धी गरी पसी अब नया मुल्य अनुचार ग्यास प्रती सिलिंडर 1895 बेपुगे कोछा एसगी ग्यास सिलिंडर को मुल्य 1660 रुपिया थियो संगसंगाई पेट्रोलियाम पदार्था को मुल्य पनी बड़ेको हो पेट्रोल मा प्रती लीटर 4 रुपिया मुल्य ब्रिद्धी भाएको छा निगम का अनुसार इंडियन आल कर्पोरेशन बाट पेट्पोल रडिजेल मा क्रामस प्रति लिटर 3 रूपया सत्र पैशा र 2 रूपया 48 पैशा तथा एल्पी ग्यास को मुल्लेमा प्रति सिलिंडर 186 रूपया 45 पैशाले ब्रिद्धि भाईर आयको हो अब लागों युशादा को चर्चीत खेल प्रशंग तरफा चरचा हो एसिया कप को नेपाल पहिरोपटक एसिया कप खेली रहे को सा किसपमपनी पाकिस्तान र भारत जस्ता टीम संग खेलना पाऊनों नेपाल का लागी अबसर र परबन ही भनी ये को सा यद्यप्य उद्गाटन खेलमा भने पाकिस्तान संग नेपाल नराम र संग पराजित हो नपुगियो नेपाल एसिया कप को उद्गाटन खेलमा घरेली टोली पाकिस्तान संग दुईसे 38 रन को फरा किलू अंतरले पराजित भाए यो नेपाल को ODI इतिहास को सभिवन्दा खराब हार हो पाकिस्तान ODI क्रिकेट मा नेपाल लाई इतिहास का इसरवाद एक ठूलो लक्षा दिने टोली पने बने कोशा नेपाल एसिया कप को उद्गातन खेलमा घरेडिटोली पाकिस्तान संग 2-38 रन को फ्राकिलो अंतरले परादित भायो यो नेपाल को ODI इतिहास का सभिवन्दा खराब हार हो जीत का लागी 343 रन को बिशाल बिजै लक्षा पक्षाय को नेपाल 23-49 उभर मा 104 रन मा अल आउट भय नेपाल का संपाल कामिले 46 बल मा 4-4 का सहित सरवादिक 28 रन बनाए संपाल हरिस रोफाल को बल मा एज लागेर विकेट केपर मोहम्मद रिजबान बाठ उतकरिष्ट क्याच आउट को सिकार होना पुगे 14 विकेट का लागी आरिप सेक्र संपाल कामिले 38 बल मा 69 रन को साजिदारी गरेका थी अरिस रोफ को बल मा आरिप क्लीन बोल आउट भाए आरिप ले 38 पल मा 500 का सहित 26 बनाए संपाल रा आरिप बाइक औन्य कुने पनी नेपाली ब्याटरले राम रो प्रदर्शन गरन सके नन नेपाल को यो ओडियाई मा रान को हिस्सामा सभिवन्दा ठूलो फरा किरो अंतर को हार हो ये सगी वेस्ट इंडिज बिरुद्ध एक सै एक रन ले हार न पुगी को थियो पाकिस्तान का थी ब्रगति का बलर साहिन सहा फ्रीदिले पहल बहर में दुई उगेट लिएका थी नेपाल का उपनर कुषल भुरतेर ले साहिन सहा फ्रीदिलाई शुरुवाती दुई बलमा चौव का प्रहरगर्दय शुरुवात करेका थी तरह लेकसाइट को पांचो बलमा एज लागेर विकेट कीपर मुहमाद रिजवान बाट नौ रनमा क्याच आउट भाए लगत्ताई अरको बलमा रोहित पोडेल गोल्डेन डॉक आउट भाए नसीम साहा को दोसरो बहर को चौथ बलमा आशिप सेख एज लागेर स्रीप मा एप्थिकर अहमद बाट पांच रनमा क्याच आउट भाए नेपाल का गुल्षन जा 13, दिपेंदर सिंग 83, कुशल मलल 6, संधी प्लामेचारनेर ललेत डॉक आउट भाए करण सा त्रनमा नौट आउट रहे पाकिस्तान का सादव खान ले 16.4 अभर मा 27 खर्चेर चार विकेट ली साइन सा अफ्रिद ले 5 अभर मा 27 खर्चेर दुई विकेट ले हरीश रोफले दुई नसीम साहर मुहमद नवाज ले एक एक विकेट ले त्यसगी मुल्तान क्रिकेट रोंगसला मा टोस्चीतेर पहला ब्यार्टिंग रोजे को घरेली टोली पाकिस्तान ले निर्धारीट पचास अभर मा 6 विकेट गुमाओ दै 342 रन बनायको थियो यो निपाल विरुद्द कुनेपनी टोली ले ओडियाई में बनायको उच्च योग फल हो 208 वरियता का बाबर ले बेक्तिगत 55 रन मा जीवन दान पायका थिये त्यसको भरपूण सदुपयक गरे बाबर को अडियाई मा उच्च प्रदर्शन 2021 मा इंगलांड विरुद्द एकसे अंठाउन रन को सतकिय इनिंग थियो बाबर बेक्तिगत 55 रन मा जीवन दान पायका थि 29 अभर को 500 वल मा बाबर लाई करण ले कोटेन बोल आउट गरने अबसर चुकायका थि फिनिसर एक्थिकार अहमद 71 वल मा 114 चार चक का सहित 109 रन मा अबेजित इनिंग खिले इप्थिकार अहमद ले 67 वल मा आपनों अंतरास्ट्य करियर को पहिलू सतक थाने पाच विकेट का लागी अहमद र बाबर ले 131 वल मा 24 रन को सांदार दोहरो सतकिय साजेदारी गरे पछे कमजोर शुरुवात का बाबजुद विसाल योगफल बनायको थियो एक समय 16.01 वल मा 25 दुईको अबस्तामा पुगिको पाकिस्तान लाई तेस्ट्रो विकेट का लागी रिजवान र बाबर ले 86 रन को साजेदारी गरे का थि विकेट कीपर मोहमद रिजवान 24 वभर को चौथो बल मा पचास बल मा 64 का सहीत 44 रन मा रन आउट भाई दिपेंद्र को डाइरेक्ट थ्रो वल मा रिजवान नन स्टाइक मा अप्रत्यासी त्रूप मा रन आउट हुदई पेविलियन फर्के का थि नेपाल ले स्रुवात रामर गरेपनी तेस्ट्राई निरंतरता दिन सकेन तीब्रकतिका बलर करण केसिले चईठो अबर को तेस्ट्रो बल मा अपनर फकान जमाज लाई विकेट कीपर आसिप सेख भाट चौद रन मा क्या चाउट गराएका थि साथो अबर को पहिरो बल मा रहुद पवडेले डायरिक्ट थ्रो मा अरका अपनर इमाम उल हगलाई पांच रन मा रन आउट गरेगा थि नेपाल का संधिप लामिचानेले दो सो भर मा उनान सत्तरी रन खर्चिर एक विकेट ली करण केसीले 9 ओभर मा 54 रन खर्चिर एक विकेट ली सोमपाल कामिले 10 ओभर मा एक मेडन चहीत 15 रन खर्चिर दुई विकेट ली सोमपाल नेपाल बाट एकई ओडियाई खेलमा सर्बादिक रन खर्चिने बलर बनेका छन येसगी सोमपालर करणले समान 21 खर्चियेका थी। निपालले अंतिम 12 ओबर मां 129 खर्चिदा दुई विकेटली एको थियो। डेत ओबर मां पुन एक पटक खरा प्रदर्शन गर्न पुगियो। निपालले भदव अठार मां भारत संग खेल दैचा। सुपर फोर मां स्थार मरावन ओग्त खेल मां जीत संगई अन्या नतिजामा निर्भर हुनु पर छा। येसथाई पाकिस्थान ओडियाई क्रिकेट मा निपाललाई इथिहासके सर्बादिक ठूलो लच्च दिने टोली पनी बने को छा। एची आकप को उदघातन खेल मां घरेट उट्रोली पाकिस्थान निपाललाई 343 रन को बिसाल लक्ष दिये को थियो। पाकिस्थान निपाल बिरुद्ध ओडियाई मां सर्बादिक रन बनावनी टोली बनेव। यह सगी निपाल विरुद्ध सरबाधिक रन वेस्टिन डिज्डे बनायको थियो। वेस्टिन डिज्डे दुए मेना अगी ICC बिसोकप चनोटमा निर्धारित पचास भरमा साथ विकेट कुमाउदई 349 सुरन बनायको थियो। तिया सगी ICC बिसोकप लिक्टूमा ट्यू मैदानमा UAE ले निपाल विरुद्ध 312 सुरन बनायको थियो। वेस्टिन डिज्डे को कृतिमान पाकिस्तान ले तोडेको हो। पाकिस्तान संगो को खेले कानुभाब रस्तिकाई रहेकोर निपाल विक्रिके टीम का लागी योनुभाब वली का दिन का लागी निके महत्त पोड़ा होने समिक शक बताऊँछान। अब निपाल ले भदावा ठार गते भारत संग खेल दैशा। भारत जस्तो विश्व च्यांपियंचंग खेलन पाऊँणू पनी निपाल का लागी अबसर रहेकोछा। जसका लागी निपाली क्रिके ट्ट्टोली पाकिस्तान बात स्रीलंका पोगी शाकेकोछा। खेल स्रीलंका मा होने छा। शुपर फोर्मा इस्थान बनाऊना उक्त खेल मा जीत संगाई अन्या नती जामा निर्भर उनुपर्ने देखिन छने विवित विशाय सहीत विविन गटनाक्रम को चर्चा परिचर्चा जानकारी रेविश्णे सर्चार सहीत को कारिक्रम क्यापिटल फ्रोंटाई ने आज अखला आगी सकिये को छा अरी राए बिदा दिनोस नमस्कार